हेलो दोस्तों, एसी किलासिस में आपका सुवागत है यूपी पुलिस, यूपी एसाई और लेकपाल की परिक्चा को देखते हुए आजम करने वाले हैं यूपी जी के जो उत्तर प्रदेश की सभी पिर्तियों की परिक्चाओं के लिए अतिमहत पून है Q1. उत्तर प्रदेश के किस नवपासं कालीन पुरा इस्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं Q2. बुद्ध की पिर्थम मूर्ती निर्मित हुई थी Q3. उत्तर प्रदेश में तामर पासानिक सभ्यता का साक्ष्य किस इस्थान से पराप्थ हुआ है Option ठीक हो जाएगा A. साहरण पुरसे Q. बोध्धों के लिए उत्तर परदेश में इस्थित सारणात क्यों महत्पून है? Option ठीक हो जाएगा D. ज्यान प्राप्त करने के बाद भगवान बुध्य ने सारणात में अपना पहला अपुदेश दिया था Q. साटक वस्त निर्माण का प्रमुक केंदर था B. वाराणसी Q. कन्योज से पूर्व हर्सवर्दन कहां का सा सकता D. थाने स्वर का Q. आजीवक संपरदाय के परवर्दक मक्खली गोसाली की जनम भूमी थी Q. आजीवक संपरदाय के परवर्दक मक्खली गोसाली की जनम भूमी थी Q. अप्शन ठीक हो जाएगा D. स्रावस्ती Q. राज्य के किन जिलो से नव पासन कालीन साक्षे प्राप्थ हुए है Q. अप्शन ठीक हो जाएगा D. ये सभी कुसर नमर 9 मध्य पासानी काल के किस इस्थान से सींग के आबुसन के साक्षे मिले हैं option ठीक हो जाएगा C लेखिया से कुसर नमर 10 बास खेडा अभी लेक नीमन में से किस सासक से संबन्दित है option ठीक हो जाएगा B हर्सवर्दन से कुसर नमर 11 रुहेल खंड का संस्थापक कौन ठा option ठीक हो जाएगा A अली मौमद खा कुसर नमर 12 अयोद्दा अभी लेक किसने परिचलित करवाया था option ठीक हो जाएगा D धन देवने कुसर नमर 13 चेदी महाजनपद उत्तर परदेश के किस जिले में इस्तित था option ठीक हो जाएगा B बांदा कुसर नमर 14 जेंद्रम के 23 तीर्थंकर पार्सवनात का जनम राज्ये के किस जिले में हुआ था option ठीक हो जाएगा B वारान C कुसर नमर 15 उत्तर परदेश के किस जिले में आलमगीरपूर इस्तित है option ठीक हो जाएगा C मेरट में कुसर नमर 16 बुद्ध की प्रतीमा का पहली बार विकास हुआ option ठीक हो जाएगा C मतुरा कलामे कुसर नमर 17 उत्तर परदेश के किस इस्तान में बुद्ध ने अपना पहला विदेश दिया और अपनी कार्यवधी की नीव रखी option ठीक हो जाएगा C सारनाथ में कुसर नमर 18 रिसी पतन या मरगदेव का आधुनिक नाम क्या है रिसी पतन या मरगदेव का आधुनिक नाम क्या है option ठीक हो जाएगा D सारनाथ कुसर नमर 19 सूची एक को सूची दो में मिलाईए अंतरजी खेडा इसका पुरान नाम है पिलो सान option ठीक हो जाएगा दो अहिन शत्र इसका संबंद है पांचाल से C आलमगीरपूर इसका संबंद है सेंदव संभ्यतासे कन्योज इसका पुराना नाम है नगर महुद्य स्री कुसर नमर 20 कुसी नगर किस गणराज्य की राजदानी थी option ठीक हो जाएगा A लिछवी गणराज्य की कुसर नमर 21 गुप्त कालीन दसावतार मंदिर प्राप्थ हुआ है option ठीक हो जाएगा C देवगड में कुसर नमर 22 इसकंद गुप्त ने उतर प्रदेश के किस जनपदर में भीतरी अभी लेख लिखवाया था option ठीक हो जाएगा C गाजीपुर में कुसर नमर 23 असोक इस्थम पर हरी सेन द्वारा, रचित, समद्र गुप्त का परिस्थिस्ति लेक प्राप्त हुआ है अप्संटी को जाएगा B, प्रियाग में कुसर नमर 24 उत्तर परदेश के किस बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया और अपनी कारेविधी के नीव रखी अप्संटी को जाएगा C, सारनाथ में कुसर नमर 25 निवन में किन इस्थानों की तीरत यात्रा असोक ने नहीं की рок纬 निवन में किन इस्थानों की तीरत यात्रा असोक ने नहीं की अप्संटी को जाएगा A, आयोद्धा हरिदोर कुसर नमर 26 आयोद्धा का प्राची नाम था अप्संटी को जाएगा B, आयाजसा कुसर नमर 17 मत्रा किस जनपत की राजदानी थी मुथरा किस महाजनपद की राजदानी थी कुसन नमबर 28 सरावस्ति किस महाजनपद की राजदानी थी हर्सवर्दन दुवारा उत्तर प्रदेश के किन किन इस्थानों पर बोध सम्मेलनों का आयुजन किया गया परियाग राज और कंणोज में कुस्यों No.3 निमन में से सिंदू सब्याष्यास से सम्बनित कौनकौन से केःदर उत्तर परदेश में इस्तित है D. आलमगीरपूर और फुलास थान्यवाद